Hello viewers, welcome to our channel Skill Seekers. आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि 10 मिनट के अंदर landing page कैसे बनाएं। landing page बनाने के लिए आपके पास होना चाहिए एक होस्टिंग डोमेन। अगर आपके पास होस्टिंग डोमेन है तो अपने होस्टिंग और डोमेन में लॉगिन कर लीजिए और उसके ऊपर सेटअप कर लीजिए WordPress का। अगर आपको WordPress सेटअप करना नहीं आता तो ऊपर डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक को क्लिक कीजिए, उसमें आपको पता चल जाएगा कि WordPress का सेटअप कैसे होता है। अगर आपने WordPress का सेटअप कर लिया है तो आगे मैं आपको बताऊंगी कि एक landing page कैसे क्रिएट किए। सबसे पहले आप जाओगे अपने डैशबोर्ड में और डैशबोर्ड पे ओपन कीजिए अपने प्लगइन्स को। मैंने प्लगइन्स को ओपन कर लिया है। इसमें आप इंस्टॉल करेंगे अपने प्लगइन को, एलिमेंटर पेज बिल्डर को। यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया ऐड न्यू पे। यहाँ पे सर्च करेंगे एलिमेंटर। ये आ गया एलिमेंटर पेज बिल्डर। इसको हम करेंगे इंस्टॉल। इंस्टॉल करने के बाद इसको करेंगे एक्टिवेट। अब हम क्रिएट करेंगे एक नया पेज।
Then नीचे जाके यहाँ पे क्लिक करना है सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एलिमेंटर कैनवस पे क्लिक करना है। जैसे ही आप एलिमेंटर कैनवस पे क्लिक करोगे या ब्लैंक पेज ओपन हो जाएगा। अब आप इस ब्लैंक पेज पे कुछ भी डिज़ाइन कर सकते हैं। मैं आपको एक एग्जांपल लेके दिखाती हूँ। जैसे मैंने फर्स्ट पे क्लिक किया, मुझे हेडिंग लगानी है तो मैंने इसको सिलेक्ट किया, यहाँ से इसको मैंने प्लस पे क्लिक किया एंड हेडिंग उठा के यहाँ पे ड्रैग कर दी। यहाँ पे मैंने लिखा फर्स्ट हेडिंग। तो सेंटर में करना है, सेंटर में कर दिया। अगर इसको और बड़ा करना है और बड़ा कर दिया। इससे हम यहाँ पे इसको स्टाइल में जाके इसको साइज जो भी देना चाहते दे सकते हैं। यहाँ पे H1 tag use कर सकते हैं। अगर इसको कलर करना है तो हम नेक्स्ट टैग पे जाएंगे, स्टाइल पे, यहाँ पे इस पे कलर चेंज करके कोई भी कलर दे सकते हैं। मैंने यहाँ पे एग्जांपल इसको ब्लू कलर दे दिया। अब इसमें इसका स्टाइल चेंज कर सकते हैं। मैंने इस पर क्लिक किया, इसकी फैमिली यहाँ से चेंज कर सकते हैं अगर आप करना चाहते हो। साइज भी और बड़ा करना चाहते हो यहाँ से कर सकते हो। अगर इसका फॉन्ट फैमिली वगैरह कोई भी आप इसमें यहाँ से नीचे जाके कोई भी चीज़ चेंज कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट है, अगर आप इसको पैडिंग वगैरह बैकग्राउंड कलर देना चाहते हो, एडवांस टैब में जाओगे, यहाँ से आप इसको पैडिंग दे सकते हो। और अगर यहाँ पे आपने इसको बैकग्राउंड देना है, यहाँ पे बैकग्राउंड को सिलेक्ट करके यहाँ पे मैंने बैकग्राउंड टाइप में जाके classic and then colour, colour, अगर मैं ब्लैक कलर रख रही हूँ तो मुझे यहाँ से टेक्स्ट कलर को वापस चेंज करना पड़ेगा, तो मैं यहाँ से टेक्स्ट कलर को वाइट रख देती हूँ। Okay, now this one is heading. अब आप इसके बाद अगर कुछ दो पिक्चर्स वगैरह लगाना चाहते हो, तो मैंने यहाँ पे दो पिक्चर को सिलेक्ट कर लिया। लाइक फर्स्ट यहाँ पे मैं एग्जांपल के लिए कुछ इमेज लगा लेती हूँ। मैंने यहाँ पे इमेज लगा दी। इमेज को मैं यहाँ से सिलेक्ट इमेज पे करके यहाँ से मैं कोई भी फोटो ले सकते हो। अगर आप बाहर से पिक्चर लेना चाहते हो, अगर आपकी मीडिया में कोई पिक्चर नहीं है तो आप अपलोड पिक्चर में जाके यहाँ से सेलेक्ट फोटो अपने कंप्यूटर में से फोटो ले सकते हैं। फिलहाल मेरे पास यहाँ पे फोटो है तो मैं यहाँ से फोटो सेलेक्ट करके यहाँ पे लगा दी मैंने। यहाँ पे मैंने प्लस पे क्लिक करके मान लो यहाँ पे मुझे लिखना है फिर से कुछ हेडिंग्स, तो मैंने यहाँ से हेडिंग उठाई, इस प्लस के ऊपर यहाँ पे क्लिक कर दी। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया एग्जाम्पल, मैंने लिख दिया। फिर यहाँ पे भी इसको अगर सेंटर या कुछ भी करना चाहते हैं, जो भी आपकी मर्जी है वो सेलेक्ट कर सकते हो। स्टाइल में आके फिर से इसको कलर देना चाहते हो तो मैंने पे आके इसको ब्लैक कलर दे दिया। अब इसके नीचे आप अगर आपको पैराग्राफ लिखना चाहते हो तो मैं यहाँ पे इस पे क्लिक करूंगी। अब यहाँ पे एक्चुअली क्योंकि कोई प्लस का बटन नहीं है तो मैं इसमें अगर कुछ और डालना चाहती हूँ तो मैं इस पे क्लिक करूंगी दोबारा से, एंड then heading फिर से सिलेक्ट कर सकती हूँ। मैंने हेडिंग सेलेक्ट की, जैसे ही ब्लू कलर आए तो आपको उसको छोड़ना है। यहाँ पे काफ़ी कुछ टेक्स्ट लिख सकते हो। एग्जाम्पल के लिए मैं टेक्स्ट यहाँ से कुछ उठा लेती हूँ, कुछ टेक्स्ट वगैरह। तो मैंने एग्जाम्पल के लिए यहाँ से कुछ टेक्स्ट उठा लिया, यहाँ के मैंने पेस्ट कर दिया। इसको अगर पैराग्राफ में रखना, उसके बाद आप इस पर कोई भी छोटा करना चाहते हैं पैराग्राफ, मैंने इसको पैराग्राफ में कन्वर्ट कर दिया। और इसको सेंटर में करना चाहते हैं सेंटर कर सकते हो, लेफ्ट करना चाहते हैं लेफ्ट, राइट करना चाहते हो राइट, यहाँ से कर सकते हो। फिलहाल मैं इसको लेफ्ट ही रख रही हूँ। अब इस पर स्टाइल में जाके मैं इसमें इसका स्टाइल चेंज कर सकती हूँ, कलर चेंज कर देती हूँ। मैंने इसका कलर कर दिया ब्लैक। फिर मैं इसका टाइपोलॉजी पे क्लिक करके इसमें इसका साइज थोड़ा सा बढ़ा सकती हूँ, इसमें वेट कम कर सकती हूँ इसका, इसको थोड़ा सा पतला कर दिया। ट्रांसफॉर्म में जाके इसको कैपिटलाइज कर सकती हूँ, इसको कैपिटलाइज कर दिया। और अगर नीचे जाके इसकी लाइन हाइट थोड़ी सी बढ़ा दूंगी ताकि ये अच्छा लगे, तो मैंने इसको ऑफ कर दिया। नेक्स्ट नीचे जाके मैं इसका अगर लेटर स्पेस अगर आप बढ़ाना चाहते हो तो लेटर स्पेस बढ़ा सकते हो, ज़्यादा लेटर स्पेस नहीं बढ़ाना, थोड़ा सा कि वो अच्छा लगे, तो मैंने इसका लेटर स्पेस बढ़ा दिया। अब इस पे नीचे अगर कोई चीज़ आप ऐड करना चाहते हो, एग्जाम्पल के लिए मैंने अब नीचे 3 कॉलम ऐड करने हैं, तो मैंने यहाँ से 3 कॉलम सेलेक्ट कर लिए। यहाँ पे प्लस पे क्लिक करके फिर से मैं यहाँ से कोई चीज़ सेलेक्ट कर लेती हूँ। एग्जाम्पल के लिए मैंने इमेज बॉक्स सेलेक्ट कर लिया, मैंने इमेज बॉक्स सेलेक्ट किया, यहाँ पे इस पर छोड़ दिया। सेकंड वाले में मैंने यहाँ पे भी इमेज बॉक्स सेलेक्ट किया, यहाँ पे इमेज बॉक्स डाल के यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। फिर प्लस पे क्लिक करके अगर मैं यहाँ पे भी इमेज बॉक्स डालना चाहती हूँ, मैंने इमेज बॉक्स क्लिक किया, सेलेक्ट करके यहाँ पे भी ड्रैग कर दिया। आप यहाँ पे हेडिंग चेंज कर सकते हो, इमेजेस चेंज करके, मैं एक इमेज चेंज करके दिखाती हूँ। जैसे चूज इमेज पे क्लिक किया, मैंने यहाँ पे इमेज सेलेक्ट की एंड then okay, अच्छा एग्जाम्पल के लिए मैंने ये इमेज सेलेक्ट करके इंसर्ट इमेज कर दी, तो ये इमेज यहाँ पे चेंज हो रही है। अब अगर इस इमेज का साइज बड़ा करना चाहते हो तो यहाँ से भी चेंज हो सकता है। जैसे मैंने इसको इतना बड़ा कर दिया, ये नहीं बड़ी हो रही, तो आप स्टाइल में जाके इसको बड़ा कर सकते हो। जैसे मैंने इसको और बड़ा कर दिया, ये बड़ी हो गई है इमेज। ठीक है, अगर आप नीचे जाके अब और कुछ ऐड करना चाहते हो, आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है। मैंने इस पर क्लिक करके अब मैंने ये वाला पार्ट ले लिया। ठीक है, तो मैंने ये पार्ट ऐड किया। अब इस पार्ट के अंदर आप अगर कोई स्लाइडर वगैरह लगाना चाहते हो, वीडियो लगाना चाहते हो, वीडियो भी लगा सकते हो। जैसे वीडियो पे ड्रैग करोगे, मैंने इस साइड वीडियो लगा दी, और इस साइड पे आप कोई और चीज़ ऑप्शन लगाना चाहते हो तो मैंने यहाँ पे इस प्लस पे क्लिक करके कोई चीज़ ऐड कर दी एग्जाम्पल के लिए। ओके, यहाँ पे आपके पास स्लाइडर भी अवेलेबल है, तो मैं यहाँ पे लिखा इमेज क्राउजल मैंने सेलेक्ट करके यहाँ पे छोड़ दिया। ठीक है, इसमें यहाँ पे आपको अगर इमेजेस ऐड करनी है तो यहाँ पे आप सेलेक्ट करोगे प्लस पे और आप मल्टीपल इमेजेस सेलेक्ट कर सकते हो। एग्जांपल मैंने एक सेलेक्ट कर ली, दूसरी, तीसरी एंड और फोटो सेलेक्ट कर सकते हो, क्रिएट एंड गैलरी और इंसर्ट गैलरी, ये यहाँ पे फोटोज लग जाएंगी। अब इसको मैं पब्लिश करती हूँ। इस पेज पे क्लिक कर रही हूँ, यहाँ पे पब्लिश पे, ये पेज मेरा पब्लिश हो रहा है, पब्लिश हो चुका है। मैं इसको देखना चाहती हूँ। ओके, ये मेरा पेज तैयार हो गया। Thanks for watch my video. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.